excel तो आप सभी लोग यूज़ करते हो, बट कहीं ना कहीं text alignment setting को आप इग्नोर करते चले आते हो, जो कि इतनी कमाल की सेटिंग है कि जिसका यूज़ करके आप अपना काफ़ी टाइम सेव कर सकते हो। तो ऐसे ही टॉप फाइव alignment setting लेके आपके लिए आ गया हूँ। तो आइए Video को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा advance excel से जुड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर Video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए अपने टॉप वन alignment setting की ओर मूव करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ कुछ डेटा दिया गया है। यहाँ मैं एक नोट लिखूंगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटिंग है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अब मैंने जो ये नोट लिखा है, मुझे इसे अट्रैक्टिव दिखाने के लिए मैं इसकी alignment की सेटिंग करूंगा और मुझे यहाँ से यहाँ तक के कॉलम के अंदर ही सेटिंग्स करना है, क्योंकि देखने में भी अच्छा लगे, है ना। तो आप लोग क्या करते हो, यहाँ से यहाँ तक रेंज सिलेक्ट करते हो, उसके बाद मर्ज कर देते हो आप लोग ये सिलेक्ट करके, राइट। उसके बाद आप रैप text करते हो और रो की हाइट को बढ़ा देते हो, राइट। आप लोग ऐसा ही करते हो, लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम है आप ध्यान से देखिए। जब मैं ये कॉलम की विड्थ को एडजस्ट करूँगा तो ये देखिए हमारा alignment setting भी इधर उधर हो रहा है, आप देख रहे हैं, ये देखिए। लेकिन मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो काफ़ी एडवांस सेटिंग है, आइए ध्यान से देखिए। मैं क्या करूँगा, यहाँ से यहाँ तक मैंने रेंज सेलेक्ट किया, उसके बाद मैं जाऊँगा होम टैब पे और यहाँ एक आइकन है, इस पर क्लिक करूँगा और ये justify पे क्लिक करूँगा, राइट। और मैंने ओके कर दिया, इतना मैंने कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा और ये मेरा क्या है, लेफ्ट indent और राइट indent, ठीक है। तो मैं इस पर थोड़ा राइट indent पे क्लिक करूँगा ताकि बीच में हमारा आ जाए, देखने में अच्छा लगे, ठीक है। और अब देखिए, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से कुछ भी करूँगा, अब देखिए ये हमारा, आप देख रहे हैं हमारा alignment setting कुछ भी हमारा बिगड़ नहीं रहा है ना दोस्तों, कमाल की सेटिंग। तो इस सेटिंग्स को यूज़ करके आप अपना काफ़ी टाइम सेव कर सकते हैं। चलिए अपने टॉप टू alignment setting की ओर मूव करते हैं। दोस्तों, जैसे मैं यहाँ कुछ text लिखूंगा, ध्यान से देखिएगा, Ram is a good boy but his father is not good man, right. इतना मैंने लिखा, मैं इसको कॉपी करता हूँ, पेस्ट किया, पेस्ट किया और यहाँ तक पेस्ट किया, ठीक है। अब मुझे इन चारों को एक साथ मर्ज करना है, तो हम लोग इसको सेलेक्ट करते हैं रेंज को यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद हम इस पर क्लिक करते हैं मर्ज वाले आइकन पे, तो ये हमारा नहीं हो रहा क्योंकि ये बोल रहा है कि आप एक एक करके आपको करना है। तो हम यहाँ से यहाँ तक रेंज सेलेक्ट करते हैं और एक एक करके मर्ज करते हैं, राइट। तो इससे हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट हो रहा है। तो इसमें हम करेंगे क्या, आप ध्यान से देखिएगा, हम क्या करेंगे, इन चारों को एक साथ रेंज सेलेक्ट करेंगे। या अगर आपको इस कॉलम तक मर्ज करना है तो यहाँ तक आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ तक आपको मर्ज करना है तो यहाँ तक आप सेलेक्ट करेंगे, राइट। तो मुझे यहाँ तक मर्ज करना है तो मैं यहाँ तक मैंने सेलेक्ट किया। तो मैं क्या करूँगा, इस आइकन पे क्लिक करूँगा और यहाँ है merge across, इस पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी आप देखिए हमारा मर्ज हो चुका है, आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं मेरे सारे रो एक साथ मर्ज हो चुके हैं। तो इस सेटिंग्स का भी यूज़ करके आप अपना काफ़ी टाइम सेव कर सकते हैं। तो आइए चले अपने टॉप थ्री alignment setting की ओर मूव करते हैं।
जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ कुछ डेटा दिए गए हैं, ठीक है, और यहाँ मेरा लिखा है एम्प्लॉय वाइज डिटेल्स, ठीक है। अब मुझे इसे मिडिल में करना है तो आप लोग क्या करते हो, इसको सेलेक्ट करते हो यहाँ से यहाँ तक के रेंज को, ठीक है। उसके बाद इस मर्ज वाले आइकन पे क्लिक करके आप लोग इसे मिडिल में करते हो, राइट, इसी तरह करते हो। लेकिन बिना मर्ज किए आप अगर इसे मिडिल में करना चाहते हो तो वो कैसे करेंगे, आइए जान लेते हैं। आपको करना क्या है, इसको पूरे रेंज को सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल्स पे जाना है और यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्या, center across selection, इस पर क्लिक करना है और जस्ट आपको ओके कर देना। तो आप देखेंगे आपका जो text है मिडिल में आ चुका है बिना मर्ज हुए, ठीक है। अब आप इसको कलर भी करना चाहते हैं तो यहाँ से कलर भी कर सकते हैं। देखने में ऐसा लगेगा कि ये मर्ज है बट ये मर्ज नहीं है, ठीक है। चलिए अपने टॉप फोर alignment सेटिंग्स की ओर मूव करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैं यहाँ कुछ लिखता हूँ, जैसे मैंने लिखा राम कुमार शर्मा, ठीक है, मोहन सिंह, ठीक है, अंकुर सिंह, ठीक है, राम कुमार पाठक, ठीक है, मैंने ये लिखा। अब मैं क्या करूँगा, जैसे मैं इसकी कॉलम की विड्थ को बढ़ा दूंगा यहाँ तक। अब हम चाहते हैं ये जो हमारे नेम दिए गए हैं, ठीक है, हमारी कॉलम की विड्थ ये है, ठीक है, इसी कॉलम के विड्थ के अंदर ये इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए। तो आपको करना क्या है, इन पूरे को एक साथ सेलेक्ट करना है, फिर से आप राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल्स पे जाएंगे, ठीक है, यहाँ आपको क्लिक करना है और इस distributed indent वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जस्ट आपको ओके कर देना है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये इक्वल इक्वल पार्ट में जो हमारी कॉलम की विड्थ थी उसी इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड हो चुका है। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। चलिए अपने टॉप फाइव alignment सेटिंग्स की ओर मूव करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ लिखा क्या राम, ठीक है, और हमारी कॉलम की विड्थ इतनी है, ठीक है, राइट। मान लीजिए एग्जांपल ले रहा हूँ, यहाँ मैंने कुछ न्यूमेरिक लिखा और हमारी कॉलम की विड्थ इतनी है, ठीक है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये राम पूरे में fill हो जाए और ये न्यूमेरिक पूरे में fill हो जाए, ठीक है, तो अगर आपकी ऐसी भी रिक्वायरमेंट अगर पड़ती है तो आप कैसे करेंगे, आपको क्या करना है, जस्ट इसे सिलेक्ट करना है, ठीक है, फिर आप राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल्स पे जाएंगे, इसे आप कंट्रोल वन प्रेस करके भी जा सकते हैं, ठीक है। कंट्रोल वन अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे तो ये alignment वाला ऑप्शन आपका खुल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस हॉरिजॉन्टल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ fill पे क्लिक कर देना है, ठीक है, और ओके। तो आप देखेंगे यही text हमारे fill हो चुके हैं, जो हमारी कॉलम की विड्थ थी, इसी कॉलम के विड्थ में ये हमारा fill हो चुका है। तो दोस्तों अगर Video पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके Video को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद।